नमस्कार, Hindikahanipodcast में आपका स्वागत है। लीजिए प्रस्तुत है बर्मा लेखक गेटनी द्वारा लिखित कहानी सुंदर सलोना बगुला। बरसात के मौसम की शुरुआत थी। हल्की हल्की फुहार पड़ रही थी। मैं अपने एक दोस्त के साथ एक बड़े पेड़ के नीचे बैठा था। हम दोनों मिट्टी के खिलौने बना रहे थे। खिलौनों के लिए मिट्टी हमने दीमक की बाम्बी से ली थी, इसलिए वह खूब चिकनी और चमकीली थी। रेतीली मिट्टी की तरह वह भुरभुरी नहीं थी। उस समय हम मिट्टी से छोटी छोटी गायें बना रहे थे। तभी दो बड़े लड़के हमारे पास आए। वे दोनों गांव के दूसरी तरफ रहते थे। उनमें से एक की सेहत अच्छी थी। इसी सेहत के कारण सब उसे क्विगी कहकर चिढ़ाते थे, जिसका अर्थ होता है मोटा भैंसा। उसने अपनी कमीज में एक जिंदा बगुला छिपा रखा था। मेरे दोस्त ने उससे पूछा, यह बगुला तुम्हें कहाँ से मिला? तुमने क्या इसे अपनी गुलेल से मारा? हाँ, यह तालाब के किनारे था जब मैंने इसे मार गिराया, क्विगी ने कहा। मैंने भी एक बगुले पर निशाना लगाया था, पर वह उड़ गया, दूसरे लड़के ने कहा। निकाल के जरा दिखाओ तो सही, कैसा बगुला है, मैंने क्विगी से कहा। पहले तो उसने टालने का बहाना किया, लेकिन फिर उसने अपनी कमीज के अंदर से वह पक्षी निकाला। उन्होंने उसके पैरों को बांध रखा था जिससे कि वह उनके हाथ से न निकल जाए। मैंने बगुले को अपने हाथों में लिया। मुझे वह बहुत प्यारा लगा। कितना सुंदर, कितना सलोना, दूध जैसे सफ़ेद पंख, तूतिए रंग की मोहक टांगें और चोंच। क्या ही अच्छा हो यदि यह पक्षी मेरे पास हो। मुझे पशु पक्षी पालने का शौक था। मेरे पास इस समय एक कुत्ता, एक बिल्ली और एक बड़ी मुर्गी थी। मुर्गी ने अब तक चौदह अंडे दे रखे थे। मैं इन दिनों बहुत खुश था क्योंकि मुझे उस दिन का इंतजार था जब इन अंडों से बच्चे निकलेंगे और मेरे पास बहुत सारे चूजे होंगे। पर अब मुझे वह सब याद नहीं था, बल्कि सिर्फ यही इच्छा थी कि किसी प्रकार क्विगी से उस सुंदर बगुले को ले लूं। क्विगी भी मेरे चेहरे को देखकर भांप गया कि मेरा मन बगुले पर अटक रहा है। उसने मुझसे पूछा, तुम क्या इसे पालना चाहते हो? मैंने फौरन उत्तर दिया, चाहता तो हूं, पर तुम क्या मुझे दे दोगे? क्यों नहीं, तुम ले लो, लेकिन इसके बदले मुझे कुछ देना होगा। मुझे दस सिगरेट चाहिए। मेरे साथियों में तो कोई भी सिगरेट नहीं पीता था, कहाँ से सिगरेट दूंगा? क्विगी और उसके साथी तो हमसे बड़े थे, वे सभी छिप छिपाकर सिगरेट पीते थे। मैंने कहा, मैं बगुला तो लेना चाहता हूँ, पर सिगरेट मेरे पास नहीं है। लेकिन तुम्हारी बुआ जो तुम्हारे साथ तुम्हारे ही घर में रहती है, वह तो सिगरेट पीती है ना, उससे लेकर कुछ सिगरेट दे दो। नहीं, वह मुझे नहीं देगी और मुझ में इतनी हिम्मत नहीं कि बुआ से बिना पूछे सिगरेट ले लूं। यदि तुम चाहो तो मैं इस बगुले के बदले तुम्हें कुछ पैसे दे सकता हूं।
पैसे हमारे किसी काम के नहीं, हम तो सिर्फ सिगरेट, हमें तो सिर्फ सिगरेट ही चाहिए। यदि तुम नहीं दे सकते हो तो हम किसी और से बात कर लेंगे। मैं बिल्कुल निराश हो गया। क्या करूं, कुछ समझ नहीं आया। मुझे बुआ की सिगरेट चुरानी चाहिए? नहीं, ऐसा करना ठीक नहीं, यह तो कोई अच्छी बात नहीं, और फिर उसके बाद जो पिटाई होगी। मैं सोचता ही रहा। अच्छा चले, क्विगी के साथी ने कहा। क्विगी ने मेरे हाथ से बगुला छीना और दोनों चल दिए। बगुला मेरे हाथ से अलग होते ही अपने पंख फड़फड़ाने लगा। ऐसा लग रहा था मानो वह मुझसे दूर नहीं होना चाहता हो। मेरा दिल उस बगुले के लिए छटपटाने लगा। यह सुंदर बगुला मुझे मिलना ही चाहिए, मैं सोचने लगा। मैंने अपने साथी से पूछा, अब क्या करना चाहिए? उसने भी सिर हिलाकर कह दिया, जैसा तुम ठीक समझो करो। क्विगी और उसके दोस्त जा रहे थे। बगुला उनके पास था। वह अभी तक पंख फड़फड़ा रहा था। मुझे लग रहा था कि वह मुझे अपने पास बुला रहा था। मुझसे यह अधिक सहन नहीं हुआ। ठीक है, मैं चिल्लाया, बगुला ले आओ, मैं तुम्हें सिगरेट दूंगा, यहीं पर रुको। मैं सीधा घर की तरफ भागा। सीढ़ियों से चढ़कर बुआ के कमरे में गया। उनकी पुस्तकों की अलमारी खोली। मिट्टी सने हाथों से ही मैंने सिगरेट का डिब्बा निकाला। गिनकर पूरी दस सिगरेट निकाल ली और डिब्बा मैंने ठीक उसी जगह रख दिया जहां से उठाया था। डिब्बे में से दस सिगरेट निकल जाने से वह एक तरह से खाली सा हो गया था। सिगरेट निकालकर मैं वापस उसी जगह पर भागकर आया जहां पर तीनों लड़के मेरा इंतजार कर रहे थे। ये लो, पूरी दस सिगरेट गिन लो, मैंने क्विगी से कहा। उसने मुझे बगुला दे दिया। मैं खुशी से फूला न समा रहा था। सोच रहा था मैं इस समय संसार के सबसे सुंदर बगुले का मालिक हूँ। मैंने अपने दोस्त से विदा ली और पक्षी को लेकर घर आ गया। एक पुराना बक्सा और बांस की कुछ छड़ियाँ इकट्ठी करी। उनसे एक पिंजरा बनाया और बगुले को उसमें रखा। पिंजरे में मैंने उसके खाने के लिए भी कुछ रख दिया। मैं दिन छिपने तक उस सुंदर पक्षी में ही खोया रहा। उसके पिंजरे के पास ही बैठा रहा। उसकी हरकतों को देखकर खुश होता रहा। रात हो गई। रसोई में खाना बनाने की आवाज़ मुझे आने लगी। खाना खाकर फिर मैं अपने बगुले के पास आ गया। पिंजरे के पास बैठा ही था कि अचानक मुझे बुआ की कड़कती आवाज़ सुनाई दी। मेरी सिगरेट कौन चुराता है? बुआ ने बारी बारी से घर के सभी सदस्यों से पूछा। मुझसे नहीं। बुआ जानती थी कि मैं सिगरेट नहीं पीता, इसलिए इसलिए वह सोच भी नहीं सकती थी कि मैं सिगरेट चोरी कर सकता हूँ। बुआ जब सभी से पूछकर थक गई तो उसका ध्यान अपने छोटे भाई मेरे चाचा पर गया। मेरे चाचा सन आंग भी हमारे साथ ही रहते थे।
और उनको रोज़ सुबह मछली पकड़ने का शौक था। बुआ ने कहा कि सिगरेट के डिब्बे पे, डिब्बे पर मिट्टी से सनी उंगलियों के निशान हैं और यह ज़रूर चाचा का काम है। चाचा मछली पकड़ने के बाद आए होंगे, हाथ साफ करना भूल गए होंगे और उन्हीं गंदे हाथों से उन्होंने सिगरेट निकाल ली होगी। यह सब सोचकर बुआ ने चाचा को डांटना शुरू किया। उनके डांटने से लग रहा था जैसे चाचा ने कोई बहुत बड़ा अपराध अपराध कर दिया हो। लेकिन मैंने आपकी सिगरेट नहीं ली, चाचा कहते रहे। जब भी मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत होती है मैं आपसे मांग नहीं लेता हूँ, और अब तो मेरे पास काफ़ी सिगरेट हैं, देखो मेरे पास पैकेट है पूरा भरा हुआ, कहकर चाचा ने अपनी जेब से अपना सिगरेट का पैकेट निकालकर दिखाया। लेकिन यह ज़रूर तुम ही हो, बुआ ने कहा, तुम्हारे सिवा और कौन हो सकता है। मैंने तो आपके सिगरेट को छुआ भी नहीं, फिर वह मुझे पसंद भी नहीं। तुम झूठ बोल रहे हो, तुम चोर हो। फिर कभी मुझसे किसी चीज़, फिर मुझसे कभी भी कोई चीज़ नहीं मांगना। चाचा सन आंग की मैं बहुत इज्जत करता था, वे मुझसे उम्र में भी बड़े थे। बुआ जब उनको डांट रही थी, मुझे अपने ऊपर शर्म आ रही थी। मेरे किए गए काम के लिए चाचा को दोषी ठहराया जा रहा था, उनको चोर और झूठा साबित किया जा रहा था। मैंने सिगरेट उठाते समय यह बिल्कुल भी नहीं सोचा था, लेकिन फिर भी असली चोर मैं ही था। चाचा को डांट पड़ रही थी और यदि वह इस और यदि इस सब इस वक्त मैं चुप रहता हूँ तो मैं चोर के साथ साथ झूठा भी हो जाऊँगा। चुप रहना भी तो एक तरह से झूठ बोलना ही है। बुआ चाचा सन आंग के ऊपर चीखती चिल्लाती रही और मुझे लगा कि चाचा का भी गुस्सा बढ़ता जा रहा है। चाचा का चेहरा लाल हो गया था। ऐसा लग रहा था कि हंगामा बढ़ेगा ही, घटेगा नहीं। गुस्से में अगर चाचा ने बुआ पर हाथ उठा दिया तो यह और भी बुरी बात होगी। जहां वे दोनों लड़ रहे थे, मैं उसी कमरे में गया। धीरे से बोला, बुआ मुझे माफ़ करना, मैंने आपकी सिगरेट ली थी। चाचा और बुआ दोनों मेरी इस बात से हक्के बक्के। जी हाँ, मुझे पालने के लिए एक बगुले की ज़रूरत थी और उस बगुले की कीमत दस सिगरेट थी। मैं किसी भी कीमत पर बगुला लेना चाहता था। मैंने अपनी तरफ से उन्हें सही बात समझाने के विचार से कहा। क्या कभी किसी ने पह, ऐसा पहले सुना है? बुआ चिल्लाई, एक बूढ़े बगुले के लिए चोरी की तुमने? चाचा ने भी बुआ के साथ मिलकर मुझे डांटना शुरू कर दिया। तुम्हें शर्म आनी चाहिए, एक बूढ़े बगुले के लिए ऐसा किया, छी छी। नहीं नहीं बुआ, वह बहुत ही सुंदर और सलोना बगुला है, उसे देखकर मेरा मन ललचा गया। मेरे कहने पर बुआ और चाचा मेरी बात नहीं समझ रहे थे। बुआ ने कहा, तुमने सिगरेट लेने से पहले मुझसे पूछा क्यों नहीं? मुझे डर था कहीं आप मना न कर दें। लेकिन क्या तुम जानते हो, जिसमें सच बोलने का साहस न हो वह कायर और झूठ झूठा दोनों होते हैं।
मैं आपसे वादा करता हूँ, फिर कभी ऐसा नहीं करूँगा, मैंने कहा। ठीक है, बुआ ने कहा। उसने बची हुई सिगरेटों में से एक सिगरेट निकालकर सुलगाई और थोड़ी मुस्कुराने की कोशिश की। इस बार तुम्हें माफ़ किया जाता है। मुझे उम्मीद है आइंदा तुम ऐसा कोई काम नहीं करोगे जिससे कि तुम बड़े होकर अपना नाम बदनाम करवाओ। नहीं बुआ, नहीं, ऐसा नहीं कहिए। जब मैंने आपसे सब कुछ सच सच कह दिया है, तब भी क्या मैं चोर हूँ? मैं क्या आपको बड़े चोरों जैसा लगता हूँ? बताओ बुआ। बुआ ने मेरे कंधे पे हाथ रखा और मुझे थपथपाया, नहीं, तुम चोर नहीं हो। आओ चलो, मुझे अपने चाच मुझे और अपने चाचा को सुंदर सलोना बगुला दिखाओ, कहकर बुआ जोर जोर से हंसने लगी। हम तीनों पिंजरे की तरफ चल दिए। चाचा और बुआ हंस रहे थे, पर मैं सोच रहा था, नहीं नहीं, मैं कभी चोरी नहीं करूँगा। धन्यवाद।